नमस्कार मित्रूं, सब्सक्राइब कीजिए आपकी दैनिक राशिफल चैनल को, जैसनी देव, दोस्तों स्वागत है आपकी दैनिक राशिफल में 5. जून, बुधवार को सुकर्मा और सिद्धी नाम के शुब योग बन रहे हैं, जिससे सिंग राशी के नौकरी पेशा लोगों के लिए अच्छा दिन रहेगा व्रिश्चिक राशी वालों को सितारों का साथ मिलेगा, बिजनेस की परेशानियां कम होंगी 5. जून का पंचांग, बुधवार का पंचांग, शुब मुहूर्त और राहुकाल का समय राशिफल से पहले आज का पंचांग इस प्रकार है 5. जून 2024 का दैनिक पंचांग आज का पंचांग 5. जून 2024 को जेश्ट माह के कृष्ण पक्ष की चतुरदशी तिथी है 12.19 मिनट मिनट दोपहर के 2.3 मिनट मिनट तक रहेगा चंद्रमा व्रिशब राशी में मौझूद रहेंगे मकर राशी के लोगों को बिजनेस की परेशानियों से राहत मिल सकती है मीन राशी वालों के लिए फायदेमंद दिन रहेगा इनके अलावा करक राशी वालों का काम ज्यादा रहेगा इससे नौकरी पेशा लोगों का तनाव बढ़ सकता है वहीं बाकी राशीयों के लिए मिला जुला दिन रहेगा इनके अलावा बाकी राशीयों के लिए मिला जुला दिन रहेगा 5 जून, बुधवार के मुताबिक 12 राशियों के लिए कुछ ऐसा रहेगा दिन वीडियो को देखें, लाइक, कमेंट और शेयर करें कमेंट करके आप अपना सुझाव हमें जरूर लिखें आपकी राशिफल के मुताबिक 12 राशियों का फल जरूर देखें मेश पॉजिटिव रुका या उधार दिया पैसा वापस लेने की संभावना है समय आपके पक्ष में है, पूरे मन से लक्ष के लिए समर्पित रहें युवा वर्ग अपने करिय के प्रती पूरी तरह एक आगरचित रहेंगे और सफलता भी प्राप्त करेंगे नेगेटिव कुछ ना कुछ परेशानिया भी बनी रहेगी बहतर होगा कि वियर्थ के जमेलों में ना पड़े ससुराल पक्ष के साथ संबंध मधूर बना कर रखें क्यूंकि कुछ वाद विवाद जैसे स्थिती बन रही हैं घर के बड़े बुजूर्गों की सलाह का भी जरूर अनुसरन करें व्यवसाय बिजनेस में नए प्रयोग पर अमल करना फाइदे मंद रहेगा विरोधियों की गतिविधियों पर नजर रखें किसी को भी पैसा देने से पहले वापसी भी सुनिश्चित करना आवश्यक है सरकारी नौकरी पेशा लोग गैर कानूनी कामों में न पड़ी लव पारिवारेक मामलों में शांती और व्यवस्था बनाए रखने में आपकी खास भूमिका रहेगी अपने स्वभाव में स्थिर्टा बना कर रखें स्वास्थय कुछ समय से चल रही स्वास्थय संबंधी परेशानी से राहत मिलेगी रोग निवरिती के लिए प्राकृतिक तरीकों को अधिक अपनाए भाग्यशाली रंग मेहरून, भाग्यशाली अंकतीन व्रिश पॉजिटिव सोसाइटी अथ्वा सामाजिक गते विद्लियों में आपका योगदान रहेगा और पहचान भी बढ़ेगी घर की साफ सफाई तथा सुधार संबंधी कारियों में भी व्यस्तता बनी रहेगी परिजिनों के साथ मिल बैठ कर अनुभव सांजा करना सब को खुशी देगा नेगेटिव कहीं भी वार्तालाप करते समय नकारात्मक शब्दों का प्रयोग ना करें क्यूंकि कोई ऐसी बात आपके मुँन से निकल सकती है जिसके लिए आपको पच्टाना भी पढ़ सकता है घर के किसी सदस्य के वैवाहिक जीवन को लेकर भी तनाव रहेगा व्यवसाई इस समय मौझूदा बिजनेस पर ध्यान दे विस्तार संबंधी योजनाओं पर अमल करना छीक नहीं है नई तक्नीक का इस्तेमाल करने संबंधी कार्य प्रनाली पर विचार होगा ओफिस में अपनी फाइले और डाक्यूमेंट संभाल कर रखें लव विवाहित जीवन सुखद रहेगा प्रेम संबंधों में बहुत अधेक सावधानी बरते गलत फहमियों की वजह से दरार आ सकती है स्वास्थ्य स्वास्थ्य कुछ नर्म रह सकता है थोड़ी सी सावधानी और सयम आपको स्वस्थ रखेगा भाग्यशाली रंग औरंज, भाग्यशाली अनकेक मिथून पॉजिटिव व्यस्तता के बावजूद आप अपने परिवार्व संबंधियों के लिए समय निकाल लेंगे आपकी कार्यकु शल्ता द्वारा उम्मीद के अनुरूप लाग भी प्राप्त होगा अपनी योजनाओं को क्रियानवित करने का उत्तम समय है परिस्थितियां अनुकूल होती जाएंगी नेगेटिव युवावर्ग का अपना भविश्य संबंधी गतिविधियों को लेकर बाहरी व्यक्तियों पर ज्यादा विश्वास करना और उनकी बातों में आना आपके लिए नुकसान दायक साबित हो सकता है आज कोई भी महत्वपूर्ण निर्नय नहीं ले तो अच्छा है व्यवसाए व्यवसाएक गतिविधियां अच्छी रहेंगी फोन और कॉंटेक्ट के जरिये ज्यादातर काम बन जाएंगे मीडिया संबंधी गतिविधियों पर ध्यान दें इंकम सोर्स बनेंगे लेकिन धीमी गति से नौकरी पेशा लोग व्यवसाएक यात्रा पर जा सकते हैं लव घर परिवार के वातावरन को खुशनुमा बनाए रखने के लिए आपका सहयोग भी जरूरी है सभी लोगों में प्रेम पूर्ण व्यवहार बना रहेगा आग्यशाली अनकाथ कर्क पॉजिटिव किसी समस्या का समाधान मिलने से आप राहत महसूस करेंगे तथा आप पूरे आत्मिश्वास के साथ अपने अन्यकारिया पर भी ध्यान केंद्रित कर पाएंगे बच्चों के विवाह समबंदी कारियों की भी योजना बनेगी तथा नजदी की लोगों का भी सहयोग मिलेगा नेगेटिव अपने निर्णियों को ही प्राथा मिक्ता पर रखें किसी नजदी की मित्र या संबंदी की गलत सलाह आपके लिए परेशानी का कारण बनेगी अचानक ही कोई बड़ा खर्चा आने से बजट गड़बड़ा सकता है किसी भी प्रकार के प्रलोभन से बचें व्यवसाय व्यवसाय में मिहनत के अनुरूप उच्चित परिनाम हासिल होंगे मीडिया वा संपर्क सूत्रों द्वारा आपको कुछ नई योजनाय बनाने में सफलता मिलेगी काम ज्यादा होने से नौकरी पेशा लोगों का तनाव बढ़ सकता है लव परिवार में अनुशासित और शांतिपूर्ण महौल रहेगा परंतु प्रेम संबंधों में आपसी सामन जस्य रखना जरूरी है स्वास्थय मान स्पेशियों में दर्द वक हीचाव की समस्या रहेगी व्यायाम तथा मेडिटेशन में भी कुछ समय व्यतीत करें भाग्यशाली रंगहरा, भाग्यशाली अंक पांच सिंग पॉजिटेव आज आप सभी काम बहुत ही आत्म विश्वास और मनोबल से पूरा कर लेंगे घर में नजदी की संबंधियों की आवाज़ा ही रहेगी तथा आपसी समय व्यतीत करके सबको खुशी महसूस होगी घर और व्यवसाई दोनों जगह उचित तालमेल बनाकर रखने में आपका प्रयास सफल रहेगा नेगेटिव अचाना की कोई ऐसा खर्चा भी सामने आएगा की जिस पर कटोती करना संभव नहीं हो सकेगा संतान का व्यवहार वह हरकते आपकी चिंता का कारण बन सकते हैं परन्तु समस्याओं का समाधान शांतिपूर्ण तरीके से निकालना उचित रहेगा व्यवसाए व्यवसाए संबंधी योजनाई और उपक्रमे करने की जरूरत है क्योंकि वर्तमान परिस्थितियों की वजह से मंदी का असर आपके व्यवसाए पर भी पड़ा है हिम्मत बनाए रखें नौकरी पेशा लोगों के लिए परिस्थितिया अनुकूल बनी हुई है उच्छा देकारियों की भी कृपा द्रिष्टी रहेगी लव पती पतनी के आपसी तालमेल और सामन जस्य में कुछ कमी रहेगी बहतर होगा की समय के अनुसार अपने व्यवाहार में भी उच्छित परिवर्तन लाएं स्वास्थ्य विपरीत परिस्थिती में हिम्मत हारने के बजाए सामना करें तथा तनाव में ना आए कुछ समय प्रकृती के समीप जरूर व्यतीत करें और मेडिटेशन भी करें भाग्या शाली रंगलाल, भाग्या शाली अनकेक कन्या पॉजिटेव आज कुछ चुनोतियां रहेंगी परंतु आप उनका समाधान भी निकाल लेंगे इससे अपने अंदर भर पूर उर्जावा आत्म विश्वास महसूस करेंगे घर की किसी समस्या को भी सुझाने का उचित समय है प्रोपटी से संबंधित कोई कार्या बनेगा नेगेटेव किसी मित्र से संबंधित कोई पुराना मसला पुना उच सकता है शांतिपूर्ण तरीके से व्यवाहार करना ज्यादा उचित रहेगा अन्यथा तनाव के अलावा और कुछ हासिल होने वाला नहीं है शौपिंग करते समय अपने बजट का ध्यान जरूर रखें व्यवसाए व्यवसाए में पैसा निवेश ना करें कर्मचारियों व साजेदारी संबंधी गतिविदियों और क्रिया कलापों पर पूरी नजर रखें टूर एंड प्रेवल्स तथा मीडिया संबंधी व्यवसाए में अच्छा मुनाफ़ा होने की उम्मीद है ओफिस की कार्य प्रनाली और कार्य में दिक्कते आएंगी लव वैवाहिक संबंध मधूर बने रहेंगे घर में किसी नए महमान के आगमन संबंधी शुब सूचना मिलेगी स्वास्थ्य वहन का प्रयोग सावधानी पूर्वक करें गिरने अथवा चोट लगने जैसे स्थिती बन रही है कोई भी रिस्क लेने से परहेज करी भाग्यशाली रंगहरा, भाग्यशाली अंक्छे तुला पॉजिटिव कॉल अथवा इमेल के माध्यम से कोई खास खुशखबरी मिलने वाली है पिछले कुछ समय से जिस कार्य के लिए प्रयासरत थे आज उससे संबंदित सफलता मिलने की संभावना है साथ ही किसी नजदी की मित्ल का सहयोग आपकी हिम्मत और होसला बढ़ाएगा नेगेटेव ये समय अपनी क्षमताओं का भरपूर उप्योग करने का है इसलिए व्यर्थ की गतेविधियों में अपना समय और पैसा बरबाद ना करें अचानक ही खर्चों की स्थिती बनेगी इसलिए फिजूल खर्ची पर नियंत्रन रखना भी जरूरी है व्यवसाई कारोबारी गतेविधियां बहुत आधिक बढ़ जाएंगी जिसकी वजह से अतिरिक्त समय भी देना पड़ेगा दूसरों की सलाह पर भी विचार करके सभी निर्नयले नौकरी में काम पर पूरा ध्यान रखें किसी वजह से अधिकारियों से डांट फटकार सुननी पड़ सकती है लव जीवन साथी के साथ आपसी सम्बंधों में नजबी कियां बढ़ेगी प्रेम संबंधों में भी प्रगार्ता बढ़ेगी स्वास्थ कभी कभी डिप्रेशन जैसे स्थिती महसूस करेंगे परंतु ध्यान देंगे तो पता चलेगा कि स्थिती इतनी गंभीर नहीं है आपने वियर्थी तनाव लिया है भाग्यशाली रंग गुलाबी, भाग्यशाली अनकाथ व्रिश्चिक पॉजिटिव ग्रह स्थिती बहुत अनुकूल रहेगी महिला वर्ग को अपने आत्म विश्वास और कार्यक्षमता द्वारा बहतरीन उपलब्दिया मिलेंगी व्यक्तिगत महित्व पूर्ण कार्य संपन हो जाएंगे तथा मौज मस्ती और व्यभव संबंदी चीजों की खरीदारी में भी खुश्नुमा समय व्यतीत होगा नेगेटिव अपने कार्य स्वयम ही करें तथा किसी से भी ज़्यादा उम्मीदे ना रखें माता पिता अथ्वा किसी भी वरिष्ट व्यक्ति के मान सम्मान को ठेस ना पहुँचाएं उनके आशीरवाद वस सलाह का सम्मान करें युवाओं को अपनी दिंचर्या में कुछ नियमित्ता लानी होगी व्यवसाए कारोबार को लेकर पिछले कुछ समय से चल रही परेशानियों का हल मिलेगा अनुभवी व्यक्तियों का मार्ग दर्शन और सलाह आपको कोई व्यवसाएक निर्नय लेने में सहायक रहेगा प्रोपर्टी से संबंधित व्यवसाए में अच्छी कमीशन मिल सकती है कोई ओफिशियल टूर भी संभाव है लव घर में सुक शांती का महौल रहेगा किसी विपरीत लिंगी व्यक्ति की वज़े से मानहानी भी संभाव है स्वास्थय नकारात्मक विचारों की वज़े से तनाव और ठकान महसूस होगा मेडिटेशन पर भी ध्यान दे भाग्यशाली रांगोरंज, भाग्यशाली अनकार्थ, धनू पॉजिटिव सुखद की स्थिती बनी हुई है सिर्फ परिस्थितियों के महत्व को समझ कर ही कोई कदम उठाएं इससे आप बहतरीन तरीके से अपने कारियों को अंजाम दे पाएंगे आज प्रॉपटी या कोई इससे संबंधित रुका हुआ मामला हल हो सकता है नेगेटिव इस समय कोई भी यात्रा करना कश्ट कारी रहेगा इसलिए कोई भी यात्रा संबंधी योजनाना बनाएं मौजमस्ती के साथ साथ अपने कारियों पर भी ध्यान देना जरूरी है किसी भी तरह का सरकारी कारिय रुका हुआ है तो उसे समय रहते पूरा करना जरूरी है व्यवसाए व्यवसाए में कर्मचारियों के भरोसे रहने की बजाए अपनी उपस्थिती भी अनिवारिया रखें अपने व्यवसाएक फाइले तथा डाक्यूमेंट्स को संभाल कर रखें अन्यथा कोई इसका दुरुपयोग भी कर सकता है ओफिस का वातावरन शांतिपूर्ण बना रहेगा लव घर में शांतिपूर्ण माहौल रहेगा प्रेम संबंधों को विवाह में परिनित करने के लिए पारिवारिक स्वीकृती लेने का अनुकूल समय है स्वास्थ्य वरिष्ट लोगों को वर्तमान मौसम की वज़े से ठकान और निराशा जैसे स्थिती रहेगी मानसिक सुकून और शांति के लिए कुछ समय प्रकृती के सानिध्य में भी गुजारे भाग्यशाली रंगलाल, भाग्यशाली अनकाथ मकर पॉजिटिव दिन सुखद व्यतीत होगा लेकिन कोई भी निरनाय भावनाव में आकर ना ले बलकि प्रेक्टिकल तरीके से अपनी कार्यप्रनाली संबंधी योजनाय बनाए ऐसा करने से आपको निश्चिती सफलता मिलेगी प्रिय मित्रों से मुलाकात होगी नेगेटिव आपसी संबंधों को मधूर बनाए रखने के लिए आपको ही विशेश प्रयास करने होंगे कभी कभी किसी जिद की वजह से आप अपना ही नुकसान का कारण बनेंगे इसलिए वक्त के अनुसार अपने व्यवाहार में लचीलापन बना कर रखे व्यवसाए व्यवसाए में कुछ समय से चल रही परेशानी से राहत मिलेगी परिवार जनों का सहयोग भी आपके लिए लाबदायक रहेगा नौकरी पेशा व्यक्तियों को काम की अधिकता की वजह से ओवर टाइम करना पड़ सकता है लेकिन उच्चाधिकारियों का सहयोग बना रहेगा लव आपका घर और व्यवसाए में उच्चित सामंजस्य बना कर रखना परिस्थितियों को बहतर रखेगा प्रेम संबंधों में नज़दी किया रहेंगी स्वास्थय अत्यधेक मिहनत की वजह से मनस्पेशियों में दर्द और ठकान महसूस होगी कुछ समय परिवार के साथ मनुरंजन संबंधी कार्या में व्यतीत करने से तनाव से मुक्ती मिलेगी भाग्यशाली रांग औरंज, भाग्यशाली अनकार्थ, कुम्व, पॉजिटिव, समाजिक तथा सोसाइटी संबंधी गतिविधियों में आपके विचारों को विशेश प्राथमिक्ता मिलेगी दोपहर बाद परिस्थितियां आपके पक्ष में बहुत ही अनुकूल रहेगी युवाओं को कोई मन मुताबिक कार्या बनने से सुकून मिलेगा किसी मनोरंजन यात्रा का प्रोग्राम भी बन सकता है नेगेटेव अपरिच्छित लोगों से में मुलाकात करते समय अपनी सीक्रेट बाते शेयर ना करें कोई धोखा हो सकता है इगो और अतियात्म विश्वास की भावना आपकी कमजोरी भी है इस पर काबू रखें युवा वर्ग अपने भाविश्य संबंधी योजनाओं को लेकर सचेत रहें व्यवसाए व्यवसाए संबंधी हर गतिविदी पर पैनी नजर रखें लापर वही से पार्टियां टूट सकती है अभी कारियों की गती मध्यम ही रहेगी परंटू धैर्य और सयम से ये मुश्किल समय निकल जाएगा पाट्नेशिप संबंधी व्यवसाए में आपसी सामन जस्य बिठाना जरूरी है लव परिवार जनों के बीच उचित सामन जस्य रहेगा किसी नजदी की संबंधित द्वारा शुब सूचना मिलने से खुशी भरा वातावरन रहेगा स्वास्थय थकान और कमजोरी रहेगी उचित खानपान और आराम में भी ध्यान देना जरूरी है भाग्यशाली रंगहरा, भाग्यशाली अंकनो, मीन पॉजिटिव लाबदायक समय है कोई प्रोपटी संबंधी विवाद चल रहा है, उसे सुझाने का उचित समय है आपको अपनी मेहनत और कार्य प्रनाली के बहतरीन परिनाम मिलने वाले हैं विद्यार्थियों को भी शिक्षाव वकरिय से संबंधित समस्याओं से राहत मिलेगी नेगेटिव अपने व्यवाहार पर नियंत्रन रखना आती आवश्यक है क्योंकि गुस्से से काम बिगड़ भी सकते हैं अपनी वस्तुएं, दस्तावे जादी संभाल कर रखे क्योंकि चोरी होने या खोने की स्थिती बन रही है घर के रखरखाव संबंधी गतिविधियों में लोन लेने जैसी प्लानिंग भी बन सकती है व्यवसाई कार्यक शेत्र में आज आपको अपनी काबिलियत प्रदर्शित करने का मौका मिलेगा मारकेटिंग संबंधी कारियों में कोई बड़ा ओडर भी मिल सकता है पेमेंट मिलने संबंधी कारिया अभी सफल नहीं होंगे जिसकी वज़े से आर्थिक स्थिती सामान्य ही रहेगी धैर्या और सयम बना कर रखे लव पारिवारिक सदस्यों के बीच सामन जस्य पूर्ण व्यवहार बना रहेगा प्रेम संबंधों में भी एक दूसरे की भावनाओं का ध्यान रखना जरूरी है स्वास्थ्य स्वास्थ्य ठीक रहेगा कभी कभी कमजोरी और ठकान की स्थिती रह सकती है भाग्यशाली रंगलाल, भाग्यशाली अंकदो, छे जून को शनी जयन्ती और वट सावित्री व्रत, काले तिल और तेल का करे दान, दोपहर में पित्रों के लिए करे धूप ध्यान याद रखें, इमानदारी, आत्म विश्वास, प्रेम, एकाग्रता और धैर्य, इन बुनों की वज़े से सफलता के साथ ही शांती भी मिलती है जोतिश के सभी अलत्स और ट्रैंडिंग खबरों के लिए आपकी राशिफल चैनल को सब्सक्राइब करें तथा अपनी किसी भी विज्यापन के लिए हमारे चैनल से संपर्थ करें आपका दिन शुभ हो अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें धन्यवाद अगर यह विडियो आपको अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में अपनी राए जरूर लिखें विडियो देखने के लिए धन्यवाद अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें